जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज हम लोग डिस्कस करेंगे सॉल्यूशन चैप्टर का अगला टॉपिक जिसका नाम है solubility, हिंदी में बोलते हैं विलेयता। तो आइए शुरू करते हैं solubility या विलेयता। The maximum amount of a solute that can be dissolved in 100 gram of solvent at a given temperature is known as solubility of a solute substance.
ध्यान रखिएगा जी, किसी भी सॉल्यूट या विलेय पदार्थ की वह अधिकतम मात्रा जो 100 ग्राम सॉल्वेंट या विलायक में निश्चित ताप पर फिक्स टेम्परेचर पे घुल जाती है, वह कहलाती है उस सॉल्यूट या विलेय की विलेयता। क्लियर है आपको?
और बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे solubility of gases in liquids की, जो आपके द्रव हैं, द्रवों में गैसों की विलेयता कैसे होती है, कितनी होती है और कौन-कौन सी चीजें उन पे असर डालती हैं। तो आइए चलते हैं। Except some gases, they are less soluble in water under normal conditions. बच्चों आप जानते होंगे कि जो हमारी गैस होती हैं, गैसों की आमतौर पे अगर solubility की बात करें या विलेयता की बात करें या फिर घुलनशीलता की बात करें, गैसें जो होती हैं वो आमतौर पे लिक्विड्स में कम घुलती हैं, ध्यान रखिएगा, लेकिन तब तक जब तक उन पे कोई कंडीशन, कोई फैक्टर ना लगाया जाए। अब एग्जाम्पल को ही ले लीजिए, NH3, ammonia, HCl, SO2, इन तीन गैस की अगर बात करें तो ये तीनों गैस जो होती हैं ये पानी में बहुत ज्यादा घुलती हैं, इजीली घुलती हैं। तो दूसरी तरफ अगर हम लोग बात करें डाई हाइड्रोजन, डाई ऑक्सीजन, डाई नाइट्रोजन, इन तीन गैस की, इनके अलावा और भी हैं, हम लोग सिर्फ यहाँ पे कुछ मेन मेन गैस ले रहे हैं। तो H2O2 और N2 gas की बात करें तो आप जानते हैं वाटर के अंदर बहुत कम घुलती हैं। मैं जानता था आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि सर ऐसा क्या वजह है कि वो तीन गैस तो ज्यादा घुल गई और ये जो तीन गैस आप बात कर रहे हैं H2O2 N2 ये कम घुलती है, ऐसा क्यों होता है? हाँ हाँ, तो आइए फिर डिस्कस करते हैं ना factors affecting solubility of gases, वो कौन सी चीजें हैं जो गैसों को ज्यादा घुलनशील, ज्यादा सोल्यूबल बनाती हैं और वो कौन सी चीजें हैं जो गैसों को कम सोल्यूबल बनाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला होगा जी nature of the gas, gas की प्रकृति। The gases which can be easily liquefied are more soluble in common solvents. बच्चों ध्यान रखिएगा, वो गैसें जो सरलता से इजीली लिक्विफाई हो जाती हैं, द्रवित हो जाती हैं, द्रव में बदल जाती हैं, वो गैसें पानी के अंदर, लिक्विड के अंदर ज्यादा घुलती हैं। एग्जाम्पल से क्लियर करता हूं, मत लीजिए टेंशन, आ गया है chemistry junction. CO2 gas is more soluble than that of hydrogen, O2 gas in water. बच्चों CO2 gas जो होती है वो बहुत इजीली, बहुत कम टेम्परेचर पे लिक्विफाई हो जाती है, लिक्विड में बदल जाती है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस की तुलना में। तो H2O2 gas जो होती है वो मुश्किल से लिक्विड में कन्वर्ट होती है, डिफिकल्टी से लिक्विफाई होती है, लेकिन CO2 सरलता से लिक्विफाई हो जाती है। इसलिए CO2 gas जो होती है वो बहुत जल्दी और बहुत सरलता से लिक्विड में वाटर के अंदर डिसॉल्व हो जाती है। तो, तो बच्चों ये की पॉइंट है जिससे आप इजीली किसी भी एक टेक्निकल आदमी को समझा सकते हैं कि भाई बताओ कौन सी गैस ज्यादा घुलती है और कौन सी कम। तो आप सरलता से बोल सकते हैं, इजीली बोल सकते हैं कि देखो भाई जो गैस जल्दी और इजीली लिक्विफाई हो जाती है, द्रव में बदल जाती है, वो गैस वाटर के अंदर ज्यादा घुलती है। एग्जाम्पल आपके सामने है, डरते क्यों हैं, हैं? तो चलिए अगले फैक्टर की, अगले कारक की बात करते हैं जो गैसों की solubility पे असर डालता है। सेकंड, नेचर ऑफ सॉल्वेंट। अगला जो है जी वो है आपके विलायक या सॉल्वेंट की प्रकृति या नेचर के बारे में कि सॉल्वेंट कैसा होना चाहिए जिससे गैसों की solubility पे असर पड़े। Gases are more soluble in water than that of any organic solvent because in water gases form ions in aqueous solution easily. बच्चों ऐसे सॉल्वेंट जिनके अंदर गैसेस जो हैं आयनों में विभक्त हो जाती हैं, आयनाइज हो जाती हैं, ऐसे सॉल्वेंट में गैसें ज्यादा घुलती हैं। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है जिसमें आप गैसों को घोलना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में गैसें कम घुलती हैं क्योंकि वो वहां पर आयनाइज या आयनों में नहीं टूट पाती हैं। सर मुझे क्लियर नहीं हुआ, चिंता काहे करते हैं, लेते हैं ना एक छोटा सा एग्जांपल आपके लिए। बच्चों आप देख सकते हैं HCl gas को हम लोगों ने वाटर में डिसोल्व किया है। वाटर में डिसोल्व करने से ये कन्वर्ट हो गया है हाइड्रोनियम आयन और Cl ion में। तो आपने देखा HCl gas को जब आप वाटर में घोलते हैं तो ये आयनाइज हो जाती है, आयनों में टूट जाती है। लेकिन अगर आप HCl gas को किसी बेंजीन या फिर एसीटोन में पास करते हैं तो वहां पे ऐसा नहीं हो पाता है। क्या ये आपको क्लियर है? टेम्परेचर, अब देखते हैं बच्चों की टेम्परेचर या तापमान से गैसेस की solubility पे क्या असर पड़ता है। Solubility of gases in liquid solvents is exothermic in nature. ध्यान रखिएगा मेरे मुन्नों, मेरे प्यारों, कि जब भी आप किसी गैस को लिक्विड सॉल्वेंट या वाटर के अंदर घुलते हैं तो वहां पे हीट बाहर निकलती है, क्योंकि गैसों को घोलने से ऊष्मा या हीट रिलीज होती है। ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक होता है, ऊष्माक्षेपी होता है। Solubility of gases in liquids decreases with increase Of temperature. ध्यान रखिएगा, जब आपको ऊपर बताया है कि जब गैसों की जो solubility होती है, जब गैसों को लिक्विड में घोलते हैं तो प्रोसेस हमारा एक्सोथर्मिक होता है, तो यहाँ पे गैसों की solubility को less temperature, low temperature favour करेगा। अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं और गैसों को डिसॉल्व करना चाहते हैं तो आपको सफलता हाथ नहीं लगेगी, गैस आपकी कम घुलेगी, क्योंकि लो टेम्परेचर फेवर करेगा। हाई टेम्परेचर करने से गैसों की solubility कम हो जाती है। अब यहाँ पे कुछ लोगों के दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा, सर क्लियर नहीं हुआ है, तो टेंशन मत लीजिए, इस एग्जाम्पल को देखिए। In summer season fishes are found at deep water of a pond. होता क्या है कि जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, जो पानी के अंदर जानवर रहते हैं, फिशेस की अगर बात करें, मछलियों की अगर बात करें, मछलियों के जो अपने सांस लेने के लिए जल में घुली हुई वाटर सोलेबल जो हमारी ऑक्सीजन होती है उसको यूज करते हैं, लेकिन ऑक्सीजन ऑलरेडी कम घुलती है और जब आप देखिए गर्मियों में टेम्परेचर हाई होता है तो जो सरफेस का, पॉन्ड की जो सरफेस का वाटर होता है वहां पे गर्म होने से उस पानी के अंदर से ऑक्सीजन बाहर निकल जाती है, ऑक्सीजन कम हो जाती है। तो जो हमारे फिशेज या एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनको पानी में ऑक्सीजन चाहिए ज्यादा और उसके लिए उनको जाना पड़ता है समुद्र के अंदर या जो आपका तालाब है उसकी तलहटी में, उसकी गहराई में जाना पड़ता है, क्योंकि जितना आप नीचे की तरफ चलेंगे वहां पे पानी का टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाता जाता है और जब पानी का टेम्परेचर कम होगा तो उसके अंदर ऑक्सीजन भी ज्यादा मिलेगी, ये आप लोग जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर गैस को घोलना है वाटर में ज्यादा तो कीजिए वादा लो टेम्परेचर का, हाई टेम्परेचर का नहीं। फोर्थ, प्रेशर। अब देखते हैं बच्चों की गैसों की solubility पे दबाव का या दाब का क्या फर्क पड़ता है। Solubility of gases increases with increase in pressure. ध्यान रखिएगा कि किसी भी गैस की solubility प्रेशर बढ़ाने से बढ़ती है, ये बिल्कुल टेम्परेचर का उल्टा है। यहाँ पे कुछ लोगों को शंका हो रही होगी, मत कीजिए शंका, बजा दीजिए डंका। तो एग्जाम्पल देखिए और हो जाइए tension free. Escaping of bubbles on opening of a soft drink bottle etcetera. आपने गर्मी का सीजन है, जरूर किसी ना किसी ने कभी ना कभी कोल्ड ड्रिंक जरूर पी होगी। और अगर आप देखें थम्स अप या फिर कोक जो पहले आती थी, आजकल की बात नहीं कर रहे हैं, तो आप थोड़ा याद कीजिए पास्ट का, भूतकाल का वो समय जब आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल खोलते थे तो उससे बुलबुले बहुत तेजी से बाहर निकलते थे। क्या क्लियर है आपको? तो बच्चों कोल्ड ड्रिंक की बोतल में हाई प्रेशर होता है और उसके अंदर जो CO2 gas होती है, हाँ हाँ कोल्ड ड्रिंक के अंदर CO2 gas होती है, तो CO2 gas को अत्यंत उच्च दाब पर उसके अंदर बंद किया जाता है। हाई प्रेशर पे CO2 gas को पास किया जाता है सॉफ्ट ड्रिंक की बोतल के अंदर। जब ढक्कन आप खोलते हैं बाहर प्रेशर कम होता है, कोल्ड ड्रिंक की बोतल के अंदर प्रेशर ज्यादा होता है, तो प्रेशर जो अंदर ज्यादा है वो रिलीज हो जाता है, प्रेशर कम हो जाता है और वो सारी गैस जो है कोल्ड ड्रिंक से बाहर निकल जाती है बुलबुलों के रूप में। याद आया ना? जी हाँ, क्लियर करता है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। तो आप देखिए कोल्ड ड्रिंक के अंदर गैस तब तक थी जब तक ढक्कन लगा हुआ था, प्रेशर रुका हुआ था, प्रेशर कम हुआ, गैस भी कम हो गई। याद हुआ कि नहीं हुआ? तो गैसों को अगर घोलना है ज्यादा तो कीजिए वादा ज्यादा प्रेशर का। तो बच्चों आज हमने चार फैक्टर डिस्कस किए जिसकी हेल्प से आप बता सकते हैं कि कैसे भी किसी भी लिक्विड के अंदर हम गैसों की solubility को बढ़ा या घटा सकते हैं। तो होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा।